दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। राजनीति हो या समाजनीति, यानी कि कोई भी कार्य क्षेत्र हो, एक बात चला करती है कि जिस व्यक्ति ने खुद को प्रूव कर दिया हो, खुद को साबित कर दिया हो, फिर उसके लिए मंजिलें बहुत नजदीक हो जाती हैं। जिस व्यक्ति ने खुद को साबित कर दिया हो कि वो कुछ कर सकता है या कोई करके दिखा देता है, तो फिर उसके लिए रास्ते बड़े खुले होते हैं। आपसे जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी कल हरिद्वार में थे और हरिद्वार में उनका एक सम्मान समारोह रखा गया था। कार्यक्रम का आयोजन हुआ था पतंजलि योगपीठ के अंदर। आगे बढ़ने से पहले आपको बताऊं कि नायब सिंह सैनी के बारे में आप दो शब्द कह सकते हैं इस समय, या दो लाइन कह सकते हैं। राजनीति हो या समाजनीति, जो मैंने आपको बताया, जो व्यक्ति खुद को प्रूव कर देता है, साबित कर देता है, फिर उसके लिए रास्ते खुले हो जाते हैं। और नायब सिंह सैनी ने ये हरियाणा के अंदर साबित करके दिखा दिया। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल, जो आज देश के ऊर्जा मंत्री हैं, उनके स्थान पर और उनके चयन पर हरियाणा के मुख्यमंत्री बने नायब सिंह सैनी ने इस विधानसभा चुनाव के अंदर प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह की जो व्यूह रचना थी, जिस प्रकार से हरियाणा को लेकर रणनीति बनाई गई थी, उसके अंदर तीन बार, तीसरी बार हैट्रिक बना करके और सबसे बड़ा मैंडेट दे करके, क्योंकि 2014 में हरियाणा में सैंतालीस विधायक थे, 2019 में 40 विधायक थे और 2024 आते आते इनको 48 विधायक, यानी कि 2014 से भी ज़्यादा, ये साबित कर दिया कि वो हरियाणा के लिए कुछ बड़ा भी कर सकते हैं। और इसी को देखते हुए जब उनके बारे में स्वामी रामदेव कह रहे थे, बाबा रामदेव, योग गुरु रामदेव कह रहे थे उनके लिए और बता रहे थे कि हरियाणा के अंदर एक बड़ा गुरुकुलम खोलेंगे, रामदेव उनके लिए कह रहे थे कि हरियाणा के अद्वितीय मुख्यमंत्री। आप सुने क्या कहा रामदेव ने।
आदरणीय श्री नायब सिंह सैनी जी जो नायाब हैं, जो अतुल्य हैं, अनिर्वचनीय है, अप्रतिम है। और एक बात आपको कहता हूं, मेरी दो तीन बार देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी से आपके संदर्भ में बात हुई तो वो आपके लिए दो शब्द हमेशा प्रयोग करते हैं, इतना विनम्र, इतना पुरुषार्थी और इतना धैर्यवान हमारा देश का सबसे एक तरह से अप्रतिम मुख्यमंत्री कोई है तो हमारा नायब सिंह सैनी है। और इत, इतनी मुस्कुराहट, कोई चिंता नहीं, और अपने स्वधर्म में पूरी निष्ठा, ऐसे जिनको मोदी जी अत्यंत प्रीति करते हैं। हरियाणा वालों ने तो प्रेम करके कहते हैं एकदम गजब का ही चाड़ा पाट गया, बा खूटा जोर का गाड़ दिया। हरियाणा की भाषा में बोले तो बड़ा बार चाड़ा पाट गया रा भाई।
ऐसा खूंटा गाड़ दिया भाई जो है जिसको कोई उखाड़ नहीं सकता, इतना दमखम। तो ऐसे मुख्यमंत्री जी आपकी दूसरी बार शपथ ग्रहण करने के बाद और एक महाविजय के बाद आप हरिद्वार आए तो पूरे पंचपुरी की ओर से, और ये तो हरि का द्वार है, ये सनातन धर्म की राजधानी है, पूरे सनातन धर्म की ओर से आपका अभिनंदन है।
तो स्वामी रामदेव कह रहे थे कि प्रधानमंत्री मोदी से वो मिले तो मोदी जी नायब सैनी के लिए कह रहे थे कि अप्रतिम अद्वितीय मुख्यमंत्री, हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं उनकी तुलना कर रहे थे प्रधानमंत्री मोदी बकौल स्वामी रामदेव। स्वामी रामदेव को जो मोदी जी ने कहा कि जो देश के मुख्यमंत्री हैं भारतीय जनता पार्टी के, उनके अंदर नायब सिंह सैनी सबसे हटके हैं। और इससे दो कदम आगे बढ़ के एक बात बोली अवधेशानंद गिरी महाराज ने। उन्होंने इससे आगे बढ़ के कहा कि हरियाणा के मुख्यमंत्री और भारत का भविष्य, आप इनको भी सुनिए।
आचार्य कुलम के द्वादश वर्षीय इस पाठोत्सव में जिनके अभिनंदन के लिए आज हम यहाँ बैठे हैं, ऐसे आदरणीय नायब सिंह सैनी जी, जो केवल हरियाणा के मुख्यमंत्री नहीं है, मुझे तो ऐसा लगता है वो भारत के भविष्य भी हैं। उनके पास विद्या, विनय, बड़ी सरलता और एक ऊर्जा अनुभूत होती है हमें। गांव का बेटा, किसान का बेटा किस तरह से एक उच्च पद पर प्रतिष्ठित होकर भी अपनी विनय को सहेज कर रख रहा है, ये एक उनके व्यक्तित्व की बड़ी बात है। मैं हर्षित हूँ, बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। हमारे आदरणीय नायब सिंह सैनी जी का भी हम यहाँ अभिनंदन करना चाहेंगे इस गंगा की धरती पर।
तो महंत गिरी ने तो इससे बढ़कर आगे कह दिया कि हरियाणा के मुख्यमंत्री तो हैं और इसके साथ साथ इनके अंदर एक भविष्य का कुछ और भी देखते हैं। खैर, मैंने इसलिए आपसे कहा था कि जब कोई व्यक्ति प्रूव कर देता है तो फिर उसके लिए मंजिलें आसान होती हैं। हरियाणा का विधानसभा चुनाव कई मायनों में एक अलग प्रकार का चुनाव था। हरियाणा का विधानसभा चुनाव कई मायनों में अगर देखें तो एक अनूठा और अद्वितीय चुनाव था। अनूठा और कई मायनों में अलग और अद्वितीय इसलिए कि ऐसा चुनाव जिसने कि हरियाणा के निर्माण के बाद में किसी भी पार्टी की पहली बार हैट्रिक लगवाई, इसलिए चुनाव अनूठा था। आज तक जब से हरियाणा का गठन हुआ, यहां पर दो बार लगातार कांग्रेस बन चुकी है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री बने, दो बार लगातार भारतीय जनता पार्टी बन चुकी थी, यानी कि 2005 से लेकर के और 2014 तक, 2005 के चुनाव में और 2009 के चुनाव में कांग्रेस आई, मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा हुए। 2014 और 2019 के चुनाव हुए तो भारतीय जनता पार्टी आई, मुख्यमंत्री मनोहर लाल हुए। 2019 के बाद में जब 2024 के चुनाव से पहले और जब मुख्यमंत्री का चेहरा बदला गया और उसके बाद में चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी गई नायब सिंह सैनी के चेहरे मोहरे पर, तो फिर वो इसलिए अनूठा हो गया क्योंकि मैंडेट और बड़ा बन गया।
इस चुनाव को लेकर के मैं इसलिए आपसे कह रहा हूं कि बड़ा अद्वितीय चुनाव था कि हरियाणा के विधानसभा चुनाव को लेकर केवल भारतीय जनता पार्टी और नायब सिंह सैनी और भाजपा के नेताओं के अलावा कोई व्यक्ति ये नहीं कहता था कि हरियाणा में भाजपा की सरकार बनेगी। तमाम सोशल मीडिया पैनलिस्ट, तमाम सर्वे, जितने भी सर्वे हुए, 50 के आसपास जो सर्वे हुए, सभी सर्वे रिपोर्ट के अंदर कहा गया कि सरकार कांग्रेस बना रही है। सभी सर्वे में यह कहा गया कि सरकार कांग्रेस की बनेगी। और उसके बावजूद अगर आप देखें तो फिर जो मतों का बंटवारा हुआ उसका कुछ अंदाज लगा लें कि उनतालीस पॉइंट नौ परसेंट कांग्रेस को और उनतालीस पॉइंट नौ चार परसेंट बीजेपी को, यानी कि पॉइंट नाइन जीरो परसेंट का भी फर्क नहीं, पॉइंट एट फाइव का अंतर रहा। और इस सारे हार जीत के आंकड़े को अगर आप देखें, क्योंकि जब पैनलिस्ट इसकी रिपोर्ट लगाते हैं तो जरूर कह देते हैं, लेकिन कुछ विभिन्न, कुछ स्पेशल एरिया अगर मैं आपसे कहूं कि खासकर मेवात का एरिया, मेरे एक पत्रकार साथी उनसे आज बात भी हो रही थी, कह रहे थे कि एक मेव मुस्लिम नेता ने पांच मेव मुस्लिम विधायक तो उनके बयान से बन गए, लेकिन कांग्रेस को नुकसान बहुत दिया। मैं इस लिहाज से आपसे कह रहा था क्योंकि जो तीन नूंह जिले के विधानसभा क्षेत्र, चौथा पलवल जिले की हथीन विधानसभा क्षेत्र और पांचवी यमुनानगर जगाधरी विधानसभा सीट, जहां पर क्रमशः आफ्ताब अहमद, मामन खां, मोहम्मद हथीन से मोहम्मद इजराइल, इलियास मोहम्मद और इनके साथ साथ अकरम खान चुनाव जीते जगाधरी से, इनका मार्जिन तो बड़ा हो गया, लेकिन इस मार्जिन के पीछे जो वोटों का ध्रुवीकरण हुआ और जिस प्रकार का संदेश मतदाताओं के बीच गया, उसके बाद से जो मतों का जो बंटवारा था दोनों पार्टियों के बीच में, उसने स्पष्ट कर दिया कि आखिर भारतीय जनता पार्टी की सीट बढ़ने का और कांग्रेस की सीट सैंतीस रहने का फर्क और अंदाज क्या रहा। जो मैं आपको बता रहा था कि अपने आप को साबित करना, जिस दिन मतगणना शुरू हुई थी तो एकमात्र नायब सिंह सैनी ऐसे नेता थे जो कुरुक्षेत्र के अंदर ब्रह्म सरोवर का उनका वो दृश्य था, मैंने भी देखा था, आप लोगों ने भी देखा होगा जरूर, कि जब वो ब्रह्म सरोवर से और हनुमान जी के मंदिर से बाहर निकल रहे थे और बाहर निकल करके उन्होंने कहा था कि 10 बजे के बाद आप देखेंगे तो हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही होगी, और वो सब हुआ। इस लिहाज से अगर स्वामी रामदेव और महंत गिरी अगर कह रहे हैं तो फिर इसलिए कहा गया कि जब व्यक्ति खुद को प्रूव कर देता है, खुद को साबित कर देता है, फिर उसके लिए सभी उपमाएं छोटी हो जाती हैं। जहां तक बात आ जाती है स्वामी रामदेव का हरियाणा के अंदर आचार्य कुलम गुरुकुलम खोलने की बात, तो उसको आप दोनों तरीके से देख सकते हैं। जहां उससे हरियाणा के अंदर, क्योंकि स्वामी रामदेव का भी हरियाणा से ही उनका जो नाता रहा है, महेंद्रगढ़ जिले से आते हैं स्वामी रामदेव, हरिद्वार को उन्होंने अपनी कर्मस्थली बनाया बाद में, और योग की दीक्षा देते देते स्वामी रामदेव ने एक जो बड़ा एक साम्राज्य खड़ा किया, उसको साम्राज्य कह सकते हैं। और उससे जितने बड़ी संख्या में लोगों को अगर रोजगार की बात करें वो मिला। तो फिर अगर हरियाणा के अंदर स्वामी रामदेव ये स्थापना करते हैं, संभवतः वो कुरुक्षेत्र जिला हो सकता है, क्योंकि धर्मनगरी हरियाणा के अंदर कुरुक्षेत्र आती है। तो उसके बाद मान लें कि कुरुक्षेत्र के ही नायब सिंह सैनी आते हैं, कुरुक्षेत्र जिले से ही, कुरुक्षेत्र की लाडवा विधानसभा सीट से, और कुरुक्षेत्र के अंदर ही अगर कोई आचार्य कुलम खुलता है तो फिर आप मान लें कि जीटी रोड पर एक बड़े अवसर और तैयार हो जाएंगे आगे। नायब सिंह सैनी ने भी कहा उनसे कि अगर स्वामी रामदेव यहाँ खोलेंगे तो हरियाणा सरकार उनका संपूर्ण सहयोग करेगी जैसा बन पाएगा। सबसे बड़ा सवाल ये है दोस्तों, जो महंत गिरी कह रहे थे और जो स्वामी रामदेव ने कहा, अप्रतिम मुख्यमंत्री और भारत का भविष्य, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? हरियाणा के बाद में क्या नायब सिंह सैनी की एक और कोई बड़ी लंबी छलांग होगी? जिस प्रकार से हरियाणा का मुख्यमंत्री होते हुए मनोहर लाल देश के पावर और शहरी विकास मंत्रालय तक पहुंचे, तो क्या अगली जब टर्म आएगी तो फिर नायब सिंह सैनी के लिए भी कोई और रास्ते खुलेंगे? इसके साथ साथ हरियाणा में जो आने वाले समय है, आने वाले जो दिन है, खासकर क्योंकि अभी सरकार चलना शुरू होगी और पाँच साल तक हरियाणा में सरकार जो चलनी है, उसके अंदर हरियाणा के अंदर आप क्या मान रहे हैं कि नायब सिंह सैनी के नेतृत्व में हरियाणा के अंदर कौन से नए आयाम स्थापित हो सकते हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।